केंद्र सरकार द्वारा तुर, मूंग और उड़द दाल की आयात पर लगे प्रतिबंध को हटाने के अध्यादेश 15 मई को जारी किए गए, जिसकी गहरी निंदा भारतीय किसान संघ विदर्भ प्रांत के कार्यकर्ता नाना आखरे ने की। इस दौरान उन्होंने कहा कि ऐसा करने की वजह से दालों का दाम गिरेगा, जिसके चलते हम उनसे निवेदन करते हैं कि वो इस अध्यादेश को वापस लें। आगे उन्होंने कहा कि खाद के रेट बढ़ाने से किसानों को तकलीफों का सामना करना पड़ेगा, जिसको ना बढ़ाया जाए और उन्हें पिछले वर्ष की तरह ही रखा जाए, ऐसा भी उन्होंने निवेदन किया।
नमस्कार, मैं नाना आखरे, भारतीय किसान संघ का कार्यकर्ता हूँ। भारत सरकार वाणिज्य उद्योग मंत्रालय द्वारा 15 मई 2021 को अधिसूचना जारी की है कि तूर, मूंग और उड़द के आयात पर लगे प्रतिबंध को हटाने के लिए एक अध्यादेश जारी हुआ है। हम इसकी गहरी निंदा करते हैं क्योंकि यह आदेश उठाने के कारण भारत में दालों का आयात होगा और दालों के बारे में उसका रेट गिरेगा, परिणाम स्वरूप उसका पेरा भी कम होगा। इसलिए हम भारत सरकार को निवेदन करते हैं कि वो अपना आदेश पीछे ले। उसी प्रकार रासायनिक खाद की कीमतें करीब डेढ़ गुना हुई है। इफ्को कंपनी द्वारा डीएपी जो 2021-22 में रेट जारी किए हैं वह बारह सौ रुपये पिछले साल थे और अभी उन्नीस सौ रुपये होने वाले हैं। तो यह भी रेट बढ़ोतरी होने वाली है, जिसके कारण किसान अड़चन में आएगा। तो हम निवेदन करते हैं कि यह किसान के रेट, खाद के रेट पिछले साल जैसे ही रहे। उसी प्रकार किसान क्रेडिट कार्ड यह योजना अनेक सालों से चल रही है, जिसमें द्वारा एक लाख का ऋण कर्जा यह या क्रॉप लोन यह तीन परसेंट पर मिलता है और राष्ट्रीयकृत बैंक का, जिला सहकारी बैंक का भी देती है। तो इसकी मर्यादा इकतीस मार्च तक रिन्यूअल होना चाहिए, लेकिन रिन्यूअल नहीं होने के कारण वह ब्याज दर चार गुना और बढ़ता है, सात परसेंट हो जाता है। तो इसमें भी हम चार महीने का रिलीफ मांगते हैं, मार्च के बाद में चार महीने और वह उसमें दिए जाए। किसान क्रेडिट धारक यदि गुजर जाता है तो उसको भी यह ऋण माफ़ किया जाना चाहिए। धन्यवाद।